Hello friends, 100 word per minute editorial dictation start होगी फाइव सेकंड बाद। स्टार्ट। मैं ऐसे बच्चे को जानता हूँ जो खुश था कि उसे स्कूल नहीं जाना पड़ता और स्कूल रोज़ उसके पास आता है। चूँकि स्कूल आने जाने का समय बचने लगा, उसने सोने के लिए अतिरिक्त समय की नई मांग की, जिसे माता पिता को मानना पड़ा। यह उसके आलस की शुरुआत थी। जब उसकी कामकाजी माँ दूर होती तो धीरे धीरे उसने कैमरा बंद कर बैंडविड्थ का बहाना कर कंप्यूटर से छेड़छाड़ शुरू की और स्टडी टेबल पर झपकी लेने लगा। धीरे धीरे कंप्यूटर के सामने बैठने की उसकी इच्छा खत्म होने लगी। वह गुस्सैल और अवसादग्रस्त हो गया। कभी कभी वह लॉगिन करने से ही मना कर देता। तबीयत का बहाना कर वह लगातार असाइनमेंट छोड़ने लगा। जल्द इसका महीना भर का स्कूल वर्क छूट गया। उसे टीचर नापसंद हो गई क्योंकि वे अधूरे काम के बारे में पूछती थीं और फिर विषय और अंततः स्कूल से ही चिढ़ हो गई। फाइनल ऑनलाइन टेस्ट में वह फेल हो गया, लेकिन उसे अगली क्लास में प्रमोट कर दिया गया। अब उसके माता पिता असमंजस में हैं कि यह प्रमोशन कितना अच्छा है और नई क्लास में उसका प्रदर्शन कैसा होगा। यह परिस्थिति सिर्फ भारत नहीं, दुनिया भर में है। बच्चों का 2020-21 का पूरा अकादमिक वर्ष स्कूल जाए बिना बीत गया। दुनिया भर के कई बच्चे घर बैठकर स्कूल अटेंड करने की नई आज़ादी पाकर खुश थे। कई बच्चों ने अपना समय वीडियो क्लास में ध्यान देने की बजाय दोस्तों से ऑनलाइन चैटिंग में बिताया। सभी जानते हैं कि ऑनलाइन क्लास ने छात्रों की अटेंडेंस के पैटर्न और सीखने की क्षमता को प्रभावित किया है। इससे स्कूल तथा शिक्षकों से अलगाव दिखने लगा। मैं ऐसे कई बच्चों को जानता हूँ जिन्होंने आठवीं में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन उन्हें नौवीं में भेज दिया गया। कुछ माता पिता जिनके बच्चों ने रिमोट लर्निंग में संघर्ष किया, चाहते हैं कि बच्चे उनकी क्लास रिपीट करें, लेकिन स्कूल इसके खिलाफ हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि हर देश में सरकार स्कूलों को छात्रों को उसी कक्षा में रोकने नहीं दे रही है जिसमें वे हैं, क्योंकि उसे आशंका है कि इससे सामाजिक और भावनात्मक मुश्किल और हमेशा के लिए स्कूल छोड़ने की आशंका बढ़ेगी, ख़ास तौर पर ग्रामीण क्षेत्रों में। लेकिन कुछ चिंतित माता-पिता और शोधकर्ताओं को लगता है कि स्कूलों को उन बच्चों को आगे बढ़ाने के संभावित नुकसान के बारे में भी सोचना चाहिए जो अकादमिक रूप से इसके लिए तैयार नहीं हैं। बेशक गैर-हाज़िरी से अक्सर सीखने में अंतर आता है। उच्च शिक्षा का स्तर बढ़ रहा है और ज़्यादा प्रतिशत पाने की बढ़ती स्पर्धा में कई बच्चे हाल के वर्षों में स्कूली परीक्षाओं में सौ फ़ीसदी के करीब पहुंचने लगे हैं। ऐसे में छात्रों को दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस में हुए लर्निंग के नुकसान की भरपाई करनी होगी। अगर हम एक और साल खोते हैं, जिसकी आशंका लग रही है, तो यकीन मानिए उनकी आधारभूत लर्निंग को मजबूत बनाने का दूसरा मौका नहीं मिलेगा। या तो बच्चों की गंभीर होने और अपनी पढ़ाई संभालने में सक्षम होने में मदद करें या काम से एक साल का ब्रेक लेकर बच्चों का आधार मजबूत करें। बच्चा भले ही इसकी गंभीरता न समझे क्योंकि वह उतना भविष्योन्मुख नहीं होता, लेकिन बतौर पेरेंट्स आपको यह समझना होगा। स्टॉप।